हाजी बाबा दिलशाद जो की पिछले माह हज यात्रा पर गए थे दो दिन पहले हज से वापसी उपरांथ एक बार फिर चन प्रदेसी हेल्पिंग ग्रूप ट्रस्ट के दवाईयों के लंगर में अपने तीन साथियों के साथ दवाईयों की किट देने पहुँचे डॉट उन्होंने ने कहा बेशक नागपाल जी की इस मानव सेवा से पहले दिन से ही बहुत प्रभावित हूँ और पहले हफते से ही जो भी मुझ से बन पाया मैंने दवाईयों में सहयोग डाला मगर मेरी इच्छा सदैव ये भी रही की इस महान कार्य में और लोग भी जुड़े इसी भावना के साथ मैं आज भी अपने महमानों को अपने साथ में इस मेडिकल हैलप के माडल को दिखाने के लिए लाया हूँ यहां आकर सभी महमान नागपाल जी की कार्य शाली से प्रभावित हुए डॉट मैं एक बात और कहना जरूरी समझता हूँ कि मैं हज दौरान मदीना शरीफ में पूरे हिंदुस्तान की खलकत के लिए दुआएं मांगता हूँ किन्तु इस बार चन प्रदेशी ट्रस्ट का अपना अस्पताल बहुत जल्दी बन जाए ताकि और भी जयादा मरीजों को बहतरीन सुविधाएं मिल सके वस सभी सहयोगियों को उनकी दौायों का शवाब मिल सके डॉट हमारे इसलाम के धर्मी लोग सदा हज करने की कामना करते हैं मगर नहीं जा पाते और आप सभी की दौायों के सदका मुझे चौथी मरत्बा हज उम्रा करना नसीब हुआ डॉट इस अफसर पर उन्होंने मदीना से लाई हुई खजूरे वा आबे जम जम भी डाक्टर साहिबा ट्रस्ट टीम वा मरीजों में प्रसाद रूप में वित्रत की इन जीओ के संस्थापक चंदर नागपाल ने हाजी बाबा, उनके साथ आये गुलाम नभी शामली वाले वा अन्य साथियों का गले में फूल माला डाल कर तालियों के साथ सवागत किया तथा दवाईयों वा दौायों के लिए धन्यवाद किया इस अफसर पर डा रुबिंद्र कॉर, कॉर कमेटी मेंबर अकाशदीप, जोगिंदर पाल, तेजपाल वा बड़ी संख्या में दवाई लेने पहुँचे मरीज वा उनके परिवारिक मेंबर भी मोजूद थे बात करनों बात, ऐस्ता ऐस्ता सड़े पहल प्रामा दा दोस्ता दा सड़े दनी सजना दा हाजिवाब बजहे शिक्षियता दा सहर्योग मिलदा गया, ए हुली हुली रिस्तार होंदा गया, अज साटे को जे गल करिए, एक सो सथ पैंटो वद्द वाईयाने, जो के बिलकु फ्री दिती है या ने ने उस तो बाद असी लेबोर्टरी बनाई, लेबोर्टरी के विच सारे टेस्ट है थे, चारे एक ताली टेस्ट जो इत्ते हुंगे सी ओ फ्री सी, बड़े अफसोस दिकाला है कि साटे को ले स्टेम लेबोर्टरीशन नहीं है कोई, कोई टेक्नीशन नहीं करके साटा एक मिना साव मिना तो लेब बंद भई है, असी बार-बार कोशिच कर रहा है कि कोई मिले ते असी इस लेब नो दुबार तो चुरू कर सकी है, उस तो बाद जो टेस्ट बारों करवाय जाने ने, उस असी रिक्मेंड करके बेज़ दें, अपने स्टेम जो छोटे लेब टेस्ट ने, ओर टेस्ट भी करवाय जान देने साटे, अबराय होस्पिटल को उत्ते भी साटे 50 पिसेंट शार जोड़ देने, जिसनों जो नेड़े पेंदा हो तो टेस्ट करवा देने, तो गल कहने सी अपाँ जे अज दी कहल करिए, अज 11 मैंनों सानों 6 233 दिन पूरे हो जारे हैं जो सब आप सब्सदे सहयोग दे सदकाने, दास्ता सिरफ दिखनवास दे यग्या है, बगकी बैगरओन जिबें फिल्म दे विच एक हिरो होंदा हिरो होंदिया, बैगरओन दे बाउत बटी टीम होंदी, बाट बटी टीम होंदी, जो साटी भी सब तो पहला सहयोगता मैं कहांगा के साड़े डॉक्त साथी टीम होंदा है, क्योंकि जो डॉक्टर नौवे साटे को दस लगती द्वाई भी भी मिट्टी है, अजी अपने आप बिना डॉक्टर ली डिस्क्रिक्शन दे, एक रपैरी क्या, एक दस पैसे दी गोली भी दे अजी नहीं साथे, ते उस्तो बाद असीत्ता अनवादी हां, उन्हा संचना दे, जो सब दे नाथ 6 जड़ाई दोजार भाई तो लगातार जुड़े हो ने, साड़ों हर मिने द्वाईयां ने किट्टा बेट करके जा दे ने, उना दे बीच एक शक्षियत है, साड़े इना दे आखोई दोस्त मित्र इस्तेदार आये हों, डबलता हो सकते हैं उन्हानों दिखान दे नजरी इना, पर कदे मिस्स नहीं होया, बड़ा शुकर गुजारासी इना दे, बाल-बाल इना दा शुक्रिया है, बहुत-बहुत तर्वाद करते हां दे इना बाले दस्ति है कि छॉक्रियने के होई भी स्मार्षेवी संस्ता अरुनी इना देर्भी इस्मार्षेवी संस्ता है, लोहाल ब्रादरी ना दे जुदे होई ने, ओना दे भी वजवी वड़ा इना दा योगदान है, उना वलोवी सह जोगसर्वू, टाइम टुटाइम हेलें आखे दिंदे रेंदे ने होई वी जिड़े इनना मित्तर सज्जन रिस्टिदा जोवी ने सारे बनो कोश्ची शुन दिए कि द्वाईया दे लंगर देवीच हो कुछ ना कुछ अपना योगदान पांग क्योंकि बून बून अलतलाब पड़ता है सो हजीवाबजी जो इस वाद चौती वाद हर्ज करके आएने बड़े खुश नसीब ने हो बड़े खुश नसीब आसी जिना राशीरवाद सारे नाल है उस सारे मोडला मोडला के इस द्वाईया दे लंगर देविच जो सिवा का रहे हैंने उप आवे दिखना नहीं है पड़े दे पिछे होंदेने पर उस लूप लाया नहीं जा सकता असी उना दे नाल जो साथी चलके आएने यूपी दो शामरी तो आएने हो जड़ी जड़ी जगा दो आएने में कले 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 दा नाम नहीं ले सारदा तो उना ना भी असी इत्थे आंदे लगी तेह दिन तो शुक्र कुजान करते हैं उना ने नालिक सज्जद गुलाम नभी जी जो शामरी दुआये ने उना ने सानों हमगारा परेया है के हर मिने कुछ ना कुछ योगदान असी पावांगे ते उना नोसी अपना जो किवार कोड़ है और दे दिता है और रसी दिती है ते असी उना ना भी तेह दिल तो इत्थे पहुंचने लिए शुक्रिया कर देहां में कुल लफज नहीं है इन्ना से योगिया दा इन्ना दानिया दा असलाम लेकुम तमाम नगरवासियों को मेरे तरों से मुबारख बार अभी चौथी बार हज उम्रा किया और हमारे नाग पाल दी जो बहुत टैम से यहां पे समास सेवारी काम कर रहे हैं हुआयों के इनकी दमानियों का फिरी दंगर मैं पहले भी बोल चुका हूँ और अभी फिर बोलता हूँ के तमाम नगरवासियों से भी गुंती है कि और जादा से जादा इसमें स्योग दे तो कानी कि किसी के काम आने ही जिन्दगी है जिन्दगी महबत का दूसरा नाम है तो दोस्तों जितना हम योगदान करेंगे उगानी के निकालो जिसके दर्या का पानी कम नहीं होता और दान करने से खजाला कम नहीं होता मैं बहुत ही शुक्र फुदानों तमाम नगर वासियों का इस परितर धर्ती पे मुझे सेवय का हुखा मिला और मैं अपने लोहर मलतानी बिलादी की और अपनी और से अपने नाक पाल जी को मुबारक बाद भी दिता हूं मैं गुलाम नभी यूपी शामजी से हाजी बाबा के माशाला उम्रा करने की सबसे पहले मुबारक बात देता हूं और खुश नशीब है हुआ आदमी जो खज उम्रे के लिए जा रहा है जिसको रब बलाता है वही इसान वा जाता है तो जैसे हमें पता चला कि हमारे हाजी बाबा साथ जो है उम्रे के लिए गए हुई है अलम्दुलिल्ला हमें बड़ी खुशी हुई और हमने दुआई भी की और कल मैं इनकी खिद्मत में हाजिर हुआ हूँ ऑर गण्चार जाङ। तो अलहम्दुलिल्ला इन्होंने कहा कि आप चले और देखे कि एक सिलसला एक निजाम यहाँ चला हुआ है तो अलहम्दुलिल्ला मैं आया तो देखा मैंने माशाला बहुत लोग यहां आई हुए अपनी बिमारी को लेके तो हमें बड़ी खुशी हुई और इस तरश जो है कि इसको हम मुबार्क बात देते हैं दिल से कि यह और तरक्य करें और लोग इसमें जो भी कोशिश करें जी और दूसी बात यहां जितना भी काम हो रहा है अलहम्दुलिल्ला वो खिदमत हो रही है फिरी दवाज देते हैं किसी से कोई पैसा नहीं है और जितने भी लोग इ जुड़े हुए हैं उनका भी मैं तहे दिल से शुक्रादा करना चाहता हूँ कि उनके जरीए से आप लागपाल जी फिदमत कर रहे हैं और हमें भी इस ट्रस्ट से जुड़ने का मौका मिला है और आगे से हम भी कोशिश करेंगे हमारे जितने भी मिनने वाले हैं उन सबीर से दर्खास करेंगे गुजारिश करेंगे कि हाजी बाबा के जरीए से हम जुड़े हैं तो लोग और भी जुड़े ताकि ये ट्रस्ट आगे चले और एक पैगाम पोचे हर बिरादरी में इसमें कोई जाती को डेके कोई मामला नहीं है सब हमारे लिए बराबर है और हमें झाल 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 झाल